Pediatric ENT issue यानी बच्चों में कान नाक गले से रिलेटेड प्रॉब्लम्स, क्या कॉमन प्रॉब्लम्स हैं? यस दोस्तों, बात करते हैं। Myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and director Jaipur Doorbeen hospital. दोस्तों, आपको कहीं ना कहीं फैमिली में खुद के या रिलेटिव्स के बच्चों को कोई ना कोई ENT प्रॉब्लम्स यूजुअली है, इसलिए हम जानते हैं हाँ क्या ये ENT का इशू है जो बच्चों को यूजुअली अफेक्ट करता है, कैसे हम इन इशू से बचा जा सकता है। आ, दोस्तों, पीडियाट्रिक एज बच्चों में अगर हम ईयर से रिलेटेड अगर प्रॉब्लम की बात करते हैं तो जो कॉमन जो प्रॉब्लम है ear pain, decrease hearing and बहुत बार ईयर डिस्चार्ज, ये तीन कॉमन प्रॉब्लम हैं जो बच्चों को बहुत बार क्या है कि कॉमन यूजुअली है। बच्चे को बार बार कान के अंदर दर्द होना, बच्चे को सुनाई का कम देना एंड बच्चे के कान से पानी आना या ईयर की वैक्स और एलर्जी जो ईचिंग जो बच्चे को होती है, ये कॉमन ईयर से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं। नाउ दोस्तों, सेकंड जो है nose से रिलेटेड, nose से रिलेटेड बच्चों को जो कॉमन प्रॉब्लम है पीडियाट्रिक एज के अंदर है nasal congestion, nasal blockage, nasal discharge and then बहुत बार नेजल ब्लीडिंग। ये तीन इश्यू बच्चों को जो है कॉमन ही nose से रिलेटेड है। And there are so many times ear और nose में जो कॉमन है foreign body in the ear and foreign body in the nose, जो बच्चे को जो है यूजुअली बहुत बार देखने को मिलता है। आ, दोस्तों, इसके अलावा थ्रोट से जो रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, थ्रोट में क्या है mouth breathing, foul smelling, sounds during the sleep, snoring. So ये जो है मोस्टली थ्री थ्री प्रॉब्लम्स जो है ईयर से रिलेटेड है, nose से रिलेटेड है एंड थ्रोट से रिलेटेड है। आ, अगर हम बात करते हैं क्या इसके कारण है, सो, दोस्तों इसमें ये जो प्रॉब्लम्स हैं they are interconnected, they are inter related. Ear की जो कॉमन प्रॉब्लम है, ईयर डिस्चार्ज है, डिक्रीज हियरिंग है और पेन है, उसमें एक जो कॉमन रीज़न है बहुत बार क्या है ईयर में वैक्स होता है, कान के अंदर जो वैक्स होता है, वैक्स के कारण भी जो है हमें डिक्रीज हियरिंग होता है और बच्चे को जो है बार बार कान में पेन होता है। और इसके बाद nose की बात करते हैं तो बहुत बार क्या है nose के अंदर बच्चा बार बार nose में फिंगर देता है और उसके कारण भी क्या है कि हमें nose का ब्लीडिंग होता है, nose में आपको एलर्जी होता है, उस एलर्जी के कारण भी जो है बच्चे को जो है नेजल कंजेशन और नेजल ब्लॉकेज स्टार्ट होता है। अगर थ्रोट की बात करते हैं दोस्तों, माउथ ब्रीदिंग, स्नोरिंग और foul smelling in the throat, ये जो प्रॉब्लम्स हैं वो बहुत बार जो है बच्चे को nose की प्रॉब्लम होती है या nose के पीछे एडिनोइड्स जो बड़े हुए होते हैं उस और टॉन्सिल जो बड़े हुए होते हैं, एडिनोइड और टॉन्सिल दोनों ही जब बच्चा रात को सोता है तो नाक के पीछे के रास्ते को ब्लॉक कर लेते हैं, जिसके कारण भी जो है हमें स्नोरिंग होती है और जो है फाउल स्मेलिंग मुंह में से होता है एंड बच्चा रात को सोता है तो स्नोरिंग की आवाज़ आता है। तो ये सारी तीनों चीज़ें इंटरकनेक्टेड होती हैं। बट मोस्टली जो बच्चों में जो प्रॉब्लम्स होती हैं कॉमन जो सर्जरी जिसका भी हमें क्या ट्रीटमेंट लेना होता है वो एडिनोटॉन्सिल है। एंड उस एडिनोटॉन्सिल के कारण कान के पर्दे के पीछे फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है, जिसके ओटाइटिस मीडिया भी बोलते हैं। उसके कारण ear में प्रॉब्लम होती है एंड nose ब्लीडिंग और एपिस्टेक्सिस। सो इसमें क्या है कि बेसिकली आपको जैसे भी ये प्रॉब्लम है हमें तुरंत जो है वो ENT से रिलेटेड DOCTOR को दिखाना चाहिए, जिससे हमका उचित उसका चेकअप होकर हम उसका कारण पता लगे। दोस्तों अगर उसका कारण पता लग गया तो उसका कारण ही उसका इलाज है। आपको अगर पता लग गया कि एडिनोइड और टॉन्सिल बढ़े हुए हैं और उस एज के अकॉर्डिंग उसका ट्रीटमेंट करना है, आइदर लेजर उसमें सर्जरी की ज़रूरत है या, या ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। बहुत बार ear के अंदर वैक्स है तो उसको क्लीन करने की ज़रूरत है। बहुत बार nose के अंदर जो है यहाँ पे जो है अंदर, अंदर की जो हमारी म्यूकोज है उसमें घाव है तो उसमें ऑइंटमेंट लगाने की ज़रूरत है। सो ये उचित हम जब ENT सर्जन को दिखाते हैं तो हमें उचित उसका कारण पता लगता है और कारण पता लगते ही उस कारण का उपयुक्त मैनेजमेंट किया जाता है, जिससे पीडियाट्रिक को जो होने वाली प्रॉब्लम से बचा जा सकता है। क्योंकि बच्चों में क्या है कि बहुत बार चीज़ें दोस्तों अनडायग्नोस्ड रहती हैं और अनडायग्नोज रहने से हमें क्या होता है, बहुत बार क्या है कॉम्प्लिकेशंस का सामना करना पड़ता है। सो दोस्तों देखा आपने Pediatric ENT issue कैसे एक दूसरे से इंटर रिलेटेड होते हैं और कैसे इनसे आगे बचा जा सकता है, जो होने वाले इनके दुष्परिणाम हैं। हमारी एक जो है वो, अ, सजगता, हमारी जो अवेयरनेस है जिससे हम बच्चे को बचा सकते हैं। सो डेफिनेटली ये इन्फॉर्मेशन है ये आपके लिए बहुत लाभदायक है and then you can share this information to your family and friends. And आपको कोई Pediatric ENT से रिलेटेड कोई इशू है तो definitely you just put my comment box, definitely I will reply. Thank you.